उदर हर्याना व्यधान सभाद चुनाव की तयारियां जोरो पर हैं इस पर क्या कुछ आगे तयारी है बताएंगे आपको लेकिन बड़ी खबर आपको बता दे पलवल से कॉंग्रेस प्रत्याशी करण दलाल का विवादित बयान जामने आया क्या कुछ का करण दलाल ने बताते हैं आपको विवादित बयान दिया विवादित बयान सामने आया वियापारी को लेकर उन्होंने ये बयान दिया है वियापारी कभी किसी के सगे नहीं होते करण दलाल ने ये बयान दिया है एक तरफ जहां हरियाना में कॉंग्रस गुडबाजी से जूज रही है और कॉंग्रस से इस्तिफा देने के बाद पूर्व प्रदेश अद्यक्ष अशुक्तवर लगातार कॉंग्रस पर सवाल उठा रहे हैं व्यवपारी लोग हमारे राप पे सगे नहीं हो सकते व्यवपारी लोगोंने तो हमेशा सदीों से हमारा आपका खुंचूसा है इन्हें तो अपने फायदे नुक्सान की पढ़ी है ये व्यवपारी लोग हमारे रापते सगे नहीं हो सकते व्यवपारी लोगों ने तो हमेशा सदियों से हमारा आपका खून चूसा है इन्हें तो अपने फायदे नुक्सान की पड़ी है पर बड़ी खबर आपको बतारे हैं दरसल पलवल से कॉंग्रस के प्रत्याशी हैं करण दलाल और उन्होंने एक जनसबा को संबोधित करते वे ये विवादित बयान दिया है बगत कॉंग्रस प्रत्याशी करण दलाल की तरफ से विवादित बयान सामने आया उन्होंने व्यापारियों को लेकर एक विवादित टिप पनी की क्या कुछ अपडेट? और उन्होंने वीडियो को ऐडिट करते बात करते विवादित करन दलाल की तरफ से एसया ऑड़ेट करके दिखातीना मीजों को लगता आईटित गई पुष्टी नहीं करता है लेकिन जो कहना चाहा रहे थे करण दलाल क्या उसका संधर्ब वो समझा पाएं क्या पाजबा की ताज़िस है उने बगनाम करने के लिए क्योंकि वुष्टे लगातार यहां पराज़ित होती रही है और उनकी जो यहां पर जो लगातार उनका जनाधार बटजा रहा है उससे बोकला का इस तरह है कि उनके खिलाब साज़िस ही जारे जी चलिए बहुत बहुत शुक्रिया भगत आपका इस तमाम जानकारी और बात्चीत के लिए नज़रा बना रखिए का अपडेट लगातार आपसे लेते रहेंगे तो वैपारियों को लेकर एक बड़ा बयान दिया है पल्वल से कॉंग्रेस प्रत्याशी करन दलाल ने तो वैपारियों को लेकर एक बड़ा बयान दिया और इस बीच रमन मलिक का बीजेपी प्रवक्ता हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है रमन मलिक साब बहुत स्वागा थे जानता टीवी पर गन्यवाद पल्वल से प्रत्याशी करन दलाल कॉंग्रेस के एक विवादी टिपड़ी उन्होंने व्यापारी वर्क पर की क्या कुछ कहेंगे पहला रियक्शन आपका तो यह देखना चाहिए कि उनके वहाँ हमारे भाज़पा के प्रत्याशी कौन है वहाँ पर और यह उन्होंने गुपचुप तरीके से उनके उपर कटाक्ष करने के लिए पूरे वहश समाच को आज उन्होंने कटगरे में चोर बनाके खड़ा कर दिया है यह करन दलाल जी ने पूरे के पूरे वहश समाच के उपर एक प्रतिकार करा है एक आहत करा है उनको उन्होंने प्रहार करा है यह इस से कम कुछ नहीं है क्योंकि उनके वहाँ पे राजनेतिक आप देखिए कि अगर टिकट किसको उनके सामने कौन खड़ा हुआ है बाजबा से तो आपको यह बयान जो है उसके उपर स्पश्टिकरन और उसका वास्तविक जो उनका आंकलन है वो भी आपको मिल जाए लेकिन वो आरो उप लगा रहे हैं कि उनका जो बयान है बीजेपी के आईटी सेल ने इसको एडिट करके अपलोड किया है और तमाम जो शोशल मीडिया प्लैटपॉर्म से उस पर बीजेपी साजिशन इसको फैला रही है इसका प्रचार कर रही है देखी प्रचार कर रही है या नहीं है ये वास्विक्ता में है जिस तरीके से सुकवीर दी यहाँ पे हैं गुरुरुगराम में कैंडिटेट उन्हों ने ये बोला कि यहां गुरुगराम के अंदर अगर रहना होगा तो सुकवीर की जायब बोलनी होगी दूबेंदर लाके खड़ा कर दिया है उनको चोट बोल दिया है जी मैं इस जानना चाहूंगा कि जो जो समाज एक विविसाय करता है टेक्स देता है सब कुस करता है आप उसको चोट बोल रहे हैं आपको लग्चा नहीं है आपके सवाल का भी और जनता ठीक है टीवी के सवाल का जवाब दिने के लिए हमारे साथ बाल कोई चर्मा कंग्रस प्रवक्ता इस वक्त जुड़ गया मलिक साब सब्सक्ना बहुता है यह यह लिक साब लत का सब्सक्राइब है अगर किसी को तो ड़ंड ओर करके पीश करना से उसुल किसी भी बयान को तोड मरोड कर पेश कर दिया गया लेकिन उसका संदर्ब तो जनता को समझाइए हमें भी समझाइए किन चीज़ों को समझते हैं क्या डिर्टी पॉलिक्स पॉलिक्स के तैत हम एक वर्ग विशेश को इस तरह की भाशा उनके लिए क्या इस्तमाल की जा सकती है कितना जाएज है मैं यह कहना चाहता हूँ आप यह बता यह करन सिंग दराल जी का तो स्टेटर स्टेट का यह है यह खुद अमिच्छा नहीं यह का था कि मादमगां देख्चतर बनिया था यह तो इनकी पॉलिक्स ने बीजेपी का सड़ियन से रहता है अगर आप बीजेपी पर डटी पॉलिक्स का रोप लगा रहे हैं तो यह कहिए कि आप बीजेपी के नक्षे के दम पर चल पड़े हैं करन दलाल ने सुनिए जरा ये व्योपारी लोग हमारे रापते सगे नहीं हो सकते व्योपारी लोगों ने तो हमेशा सदियों से हमारा आपका खून चूसा है इन्हें तो अपने फैले नुक्सान की पड़ी है ये व्योपारी लोग हमारे रापते सगे नहीं हो सकते व्योपारी लोगों ने तो हमेशा स सब्सक्राइब करते हैं उसके बाव बढ़ाते हैं उसके बाद आमजनता पिस्ति है सब्सक्राइब करन दलाल जी जिनको प्रदेश का बड़ा नेता बोल रहे हैं जिनों सब्सक्राइब करना पड़ेगा जी जो कि कॉंग्रेस के सारे दलों को जो कॉंग्रेस के खटक हैं बीच में साथ के साथ जी वो मिल जाएं इस विचार से उन्होंने रखा था मैं तो इन से पूछना चाहूंगा कि आज ये बताएं कि उनके सामने खड़ा कौन है और अगर व इन्होंने ये बयान दिया है और ये बयान बिलकुल तरफ एक वर्ग विशेश को दिमाग में लेकर दिया गया है और पूरे के पूरे वैस्ट समाज के उपर ये एक प्रतिकार है आद करा है उनको और एक तरीके से एक समाज को आपने ये दिखाया है कि वो तरफ पुरीति लगे यह पूछ पिछले मदर इंडिया की तरीके से मदर इंडिया में एक वेपारी को दिखाया गया था उसी लाइट में सारे के सारे वेशन समाथ को दिखाना चाहते हैं जी जवाब दीजेगा देखिए मलीक साब रहे शुर्द ये वेखते हैं इतने बड़े परवक्ता है लेकिन मुझे समझ में नहीं आती क्यों इस तरह की जास्तिकत बात करते हैं ये लोग एक वेपारी में और बात तो सर बात तो करण दलाल कह रहे हैं वह एक विशेश वर्कों व्यापारी वर्कों जिस तरीके से एक अबदर टिपड़ी उस पर कर रहे हैं सवाल तो उठने अब जिम्मदार चैनल है और इसलिए जिम्मदारी के साथ ये सवाल में आप पूच रहा हूं बाल-मृतिण शर्माजी लाल-मृतिण शर्माजी दमेज कंट्रोल तो आप कर रहे लेकिन एक जिम्मधार चैनल एक जिम्मधार चैनल सुनिए बालमकुण शर्माजी सवाल में रहे एक जिदे जो बीजेपी के वहां पर प्रत्याशी है उन पर रिशाना साथने की कोशिश के संदर्ब तो समझा दीजे सर आगे लेकिर है क्या संदर्ब क्या मतलब उनके बैंगार बालमकुण शर्माजी नाम लीजे कि उनके सामने कौन कड़ा है जी करंदरार के सामने प्रत्याशी कोन है नाम लीजे आपको आप खुद उपर दर्द्र आपको सामने आजाए इसारी बात आप यह अंग्रेज भी ही काम करते रहें नहरूब साथ भी तो आप उस तरफ ले जाना जाते हैं क्या आप उसको जोड़ी आप यह बताईए भी कि उनके खिलाब भान हुआ है आप यह बताईए कि करंदराल जी के सामने उनका भाज़फा का प्रतिदंदी कौन है कोई नाम बोलिए एक तरफा है क कि फ्रस्टेशन इस तरीके की है कि उन्होंने पूरे के फूरे वयपादी समाच के उपर पूरे के पूरे वैश्य समाच के उपर आज ये आहत करने वाले शब्द बोले है इस शब्दों की बतना हो ना कम है इस वक्त हम एक जो नेगेटिव पॉल्टिक्स है उसके रसातल में पहुंच चुके हैं और वोई पार्टिक्स कॉंग्रेस अब कर रही है अब आप चाले वक्त मेरे पास का में बहुत बहुत शुक्रे आप लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूले बैल आइकन और सबस्क्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल